नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news. स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत इस वक्त हम कर रहे हैं aparna yadav से। aparna yadav के बीजेपी में शामिल होने के बाद एक के बाद एक कई तमाम बड़ी खबरें उनको लेकर सामने आ रही हैं, लेकिन इस रिपोर्ट में हम बात कर रहे हैं aparna yadav की जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसे राज के बारे में जिसके बारे में आज तक आपको नहीं पता होगा। जी हाँ, लगातार अपर्णा को लेकर कई खबरें अब सुर्खियों में आ रही हैं। कई खबरें ऐसी हैं जिन्हें हमने बताया भी है, बाकायदा हमने दर्शकों को उनसे अवगत भी कराया और एक ऐसी ही खबर लेकर मैं फिर हाजिर हूं। जी हां, इस रिपोर्ट में हम आपको दिखाने वाले हैं aparna yadav के पति प्रतीक यादव से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जिसके बारे में अगर आप सुनेंगे तो आप भी चौंक जाएंगे, आप भी हैरान हो जाएंगे कि क्या वाकई प्रतीक यादव कुछ इस तरह की जिंदगी को जीते हैं और क्या वाकई प्रतीक यादव, अ, किस तरह से, अ, बॉलीवुड के बड़े सेलिब्रिटी ना होकर भी बहुत ज्यादा फेमस है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं प्रतीक यादव की। प्रतीक यादव, अ, राजनीति से बहुत हद तक खुद को दूर रखते हैं, वो मीडिया के सामने बात नहीं करते हैं, सवालों के जवाब नहीं देते हैं, लेकिन प्रतीक यादव जो है वो, अ, उनका जो काम है वो बहुत ज़्यादा जो है वो लोग पसंद करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि, अ, प्रतीक यादव राजनीति से दूर रहकर, मीडिया से दूर रहकर अपने आप को आज जिस तरह से उन्होंने स्टैब्लिश किया है, ये देखने वाली बात है। चलिए आपको दिखाते हैं ये खास रिपोर्ट। अपर्णा के बीजेपी में शामिल होते ही उनको और उनके पति को लेकर तमाम तरह की खबरें सामने आने लगी हैं। अगर बात करें aparna yadav के पति की, तो aparna yadav के पति का नाम प्रतीक यादव है। प्रतीक यादव हमेशा से राजनीति से दूर रहे हैं। प्रतीक यादव कभी भी ना तो राजनीति में रखने का कदम वो उठाते हैं और ना ही कभी मीडिया से बात करते हैं। प्रतीक यादव सादगी भरा जीवन जीने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं। वहीं उनके लाइफ स्टाइल और फिटनेस की बात करें तो वो हमेशा से अपने लाइफ स्टाइल पर ज़्यादा ध्यान देते रहे हैं। देखा जाए तो वो यूपी में अकेले शख्स हैं जिनके इतनी अच्छी बॉडी बिल्डिंग है और जिन्हें महंगी कारों का शौक है। हालांकि अगर बात करें aparna yadav और प्रतीक यादव की, तो अपर्णा और प्रतीक यादव की शादी का को हुए काफ़ी वर्ष हो चुके हैं और दोनों की जो ज़िंदगी है बहुत अच्छे ढंग से चलती नज़र आ रही है। भले ही प्रतीक राजनीतिक मंच पर कम दिखाई देते हों, लेकिन उनकी पत्नी aparna yadav काफ़ी सुर्खियां बटोरती रहती हैं। उन्होंने दिसंबर 2011 में अपर्णा बिष्ट से शादी की और उनकी एक बेटी भी है। प्रतीक यादव लखनऊ में एक शानदार जिम चलाते हैं। प्रतीक यादव रियल एस्टेट का बिजनेस करते हैं। प्रतीक यादव कभी भी राजनीति में विश्वास नहीं रखते। प्रतीक यादव का कभी भी राजनीति से रुचि भी नहीं रही है। प्रतीक यादव हमेशा कोशिश करते हैं कि मीडिया से दूरी बनाए रहें और राजनीतिक गलियारों की तरफ कभी भी ना देखें। देखा आपने हमारी खास रिपोर्ट। एक और जहां अगर बात करें अखिलेश यादव की, जो हमेशा मीडिया में छाए रहते हैं, जो हमेशा मीडिया के कैमरों के सामने दिखाई देते हैं, ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं, राजनीति में उनका अच्छा खासा दबदबा है। वहीं दूसरी तरफ प्रतीक यादव हैं, जिन्हें राजनीति में आना बिल्कुल पसंद नहीं है, मीडिया का सामना करना बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि प्रतीक यादव इन सबसे खुद को दूर रखना चाहते हैं और हमेशा से उन्होंने खुद को दूर रखी है। हालांकि अगर aparna yadav की बात करें तो वो सुर्खियों में छाए रहती थी, क्योंकि वजह यह है कि aparna yadav कई एनजीओ चलाती हैं जिसमें वो महिलाओं के लिए काम करती हैं, इसके साथ साथ वो गरीबों के लिए काम करती हैं। तो aparna yadav शुरू से सामाजिक कार्यों से जुड़ी रही हैं, aparna yadav शुरू से जनता की सेवा करती रही हैं और यही वजह है कि अपर्णा की पकड़ आज जनता के बीच बनी है। यही वजह है कि अपर्णा को जो है बहुत हद तक लोग एक अच्छे नेता के तौर पर मानते हैं, क्योंकि अपर्णा की छवि साफ सुथरी है। हमेशा जब भी वो बात करती हैं, बयान देती हैं, बहुत सोच समझकर बयान देती हैं और आज यही वजह है कि बीजेपी ने उनको पार्टी में शामिल किया है, क्योंकि aparna yadav की छवि ना सिर्फ उत्तर प्रदेश में अच्छी है बल्कि पूरे देश में दिखती नजर आई। तो aparna yadav को जो शामिल किया गया है बीजेपी में, जो दांव खेला गया है अपर्णा पर, इसका बड़ा फर्क जरूर फायदा जो है बीजेपी को मिल सकता है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक ले इजाजत दीजिए, नमस्कार।